जहिन देखें DR-DO दोरा विक्सित तपस ड्रोन के बारे में समझते हैं यह पहले सर्वलांस ड्रोन था अब इसे हमला करने के लिए तयार कर दिया गया है यह अभी बैंगलोर में हो रहे है एरसो का ऊपर से एरियल सर्वलांस किया है इसका नाम तपस है तपस का फुल पहम होत यह एक्चुल एक सर्वलांस ड्रोन के रूप में इसे विक्सित किया गया था लेकिन अब इसे आर्मल ड्रोन के तबदील कर दिया गया अमेरिका भी प्रेडिटर जो ड्रोन बनाया था वो पहले सर्वलांस के लिए बनाया था निग्रानी के लिए अब उसको क्या कर दिया उसमें मिसाइल बगरा लगा के हाट पॉइंट जोड के उसे घातक हातियारों से लाइस कर दिया आज दुनिया में सबसे जादे तबाई वही मचा रहा है तो यह जो हम लोग का तपस ड्रोन है रूस्तम 2 का यह एडवांस बर्जन है कि और इसके नंबर्स को बढ़ाये जाएगा शुरुवाती परिक्षण इसका करनाटक में हुगा था करनाटक के सुरुवात में इसका कोलार में परिक्षण हुगा दूसरा परिक्षण जो पूरा बढ़ियां से ट्राल किया गया हो चीतर दुर्ग में यह अक्सर कोशन पुझेगा चीतर दूर कहा है करनाटक में हाला कि पहले भी मिसाइलों के परिक्षण के लिए हमारे पास उरिशा का वीलर दूइप जिसका नाम कलाम दूइप हो गया उसके उपर है चांधीपूर और यहां पोखरान यह चार जगह याद रखेगा मिसाइलो जादे हैं जितना जादे wings रहेगा वहा में उतना जादे stable रहेगा वो कोई बीची stability उसकी बढ़ जाती है इसमें टर्बो प्रॉप टाइप के इंगन लगेगा है जिसके फैन बाहर होते हैं तर्बो प्रॉप इंगन के फैन गया हो है बाहर रहेंगे इसमें तीन ब्लेड गुमने के लिए जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था उसमें दो ही विंग्स थे दो ही फैन है गुमने के लिए इसमें तीन फैन है जो तुर्की ने पूरी दुनिया में हला कर दिया कि उसी का ड्रोन सबसे बढ़िया है उसका जो ड्रोन है उसमें दो ही विंग लग जद्वीड टैना सि हाना च्सक्राइब सरय सहें उर्म सेंफ़ा वांस चीछ इं पांडेन्स से पकड़ेंगे अंप को फ्राना खाल और रिंट गोस्ता यह एक हजार किलो मीटर तक जाकर हमला कर सकता है आप इसकी रफतार साड़े तीन सो किलो मीटर परती घंटा बताईगी है आप अभी इसकी रफतार इंजन और इसमूथ होगे इसके खाली वजन केवल मतलब जहाज का वजन है इस ड्रॉन का अकेले वजन अठारा सो केजी है लेकिन यह ले जा सकता है सारे 300 kg का पेलोड, यहीं से इसकी एडवांसमेंट चालू होती है, कि सारे 300 kg के हथियार को यह ले जा सकता है, जब कि तुर्की का जो TV2 ड्रोन था, वो महझ देर सो केजी के ही वजन को ले जा सकता है, देर सो केजी में वो दो से तीन मिसाइले ही ले जा सकता था जिस वज़े से उसे बार-बार वापस आना पड़ता था दूसरा ये एक राफेल में पचास राफेल खरी इसको एक राफेल में ये पचास्ट हो जाएगा अपाड़ा इतना खतरनाक जिसका कोई अभी डिस्कलोज नहीं होता है ये डिफेंस के चीजों की द्रोनों में हाड पॉइंट लगाए जाएंगे, चार हाड पॉइंट लगाए जाएंगे, दो इस विंग्स पे, दो इस पॉइंट पे, हाड पॉइंट उसे कहते हैं, जहां पर हम हतियारों को अटैच कर सकते हैं, तो इसमें चार हाड पॉइंट लगा दिये जाएंगे, जह अगर हम साथ हीले मिसाइल लाद देते हैं तो सारे 300 केजी टोटल वेट हो जाता है और आपको पता है कि इसकी छमता ही जो है वो सारे 300 केजी उटाने की है यानि हम लोग एक साथ साथ हेलीना मिसाइल छोड़ सकते हैं यानि वो करोडों का टैंक भेजो हम यहां से ड्रोन भेजते रहेंगे यूद नीतियां बदल चुकी है यूकरेन की लड़ाई और अर्मेनिया और अर्जर वैजान की लड़ाई ने ये साबित कर दिया कि अब जिनके पास ड्रोन टेक्नोलोजी बहतरीन है वही आगे निकलेगा आप देखे इरान जैसा चोटा देश जो डिफेंस के मामले में आत्म निर्भाद नहीं था वह चोटा देश इरान भी रूस को ड्रोन दे रहा है कि हमारे ड्रोन से आप यूकरेन में मारी है तुरकी जो भी हतियार के निर्यात में उतना नहीं परसी था लेकिन इसने भी यूकरेन को दिया मारने के लिए और यह ड्रोन तकता पलट कर दिया यह ड्रोन बहुत सस्ते होते हैं मेsky लड़ाई इसी चीज़ के बहुत सस्ते होते हैं आप ड्रोन में कोई पाइलेट नहीं बैठता है इसलिए human casualty का कोई बात नहीं होता है तो यह आरमल ड्रोन अब हो जाएगा यह TB2 ड्रोन और साथ मिसाइलों को ले जा सकता है और टैंक का हाल यह हो जाता है देख सकते हैं आप इसमें अलग तरह का navigation system जोड़ा गया है दुनिया के जितने ड्रोन है जमतलब जादेतर ड्रोन जैसे TB2 ड्रोन हो गया और इरान का ड्रोन हो गया यह GPS का परियोग करते हैं और GPS की controlling अमेरिका के पास है तो हम अपना आख अमेरिका को नहीं नहीं दे सकते हैं तो भारत ऐसा है कि क्यों हमारे पास ISRO ने Gagan satellite system छोड़ दिया तो य यह उन ड्रोन को रास्ता दिखाने का काम Gagan करेगा और Gagan अल्रेडी trusted है हमारी navy यूज करती है एरपोस पहले से यूज कर रही है जहाज हमारे इंडिया में जितने उड़ते हैं वो Gagan को यूज करते हैं जितने भी trains वगरा का exact location के लिए भी हम लोग गगन का ही परियोग करत हैं यह पूरी तरह से Gagan drone system से उपर का इसका antenna signal ले लेगा और कहां क्या चीज हो रहा है सब कुछ बता कर लेगा इवन कि यह आपस में link भी होते हैं अगर कोई commercial जहाज जा रहा है इसको कुछ दिखाई दिया तो यह Gagan को बता देगा वो बता देगा drone को यहां पर तो इन डाटा इजी पता चल लेगा है कहां हमला करना है कहांने अब GPS में कोई data मिल रहा है वो देर से मिले जैसे अगर किसी को बता दिया कि लखनौ के ऊपर से जहाज जा रहा है आदा गंटा बाद हम यह सूचना देगे कि लखनौ से जहाज जा रहा है तो तो जहाज पता नहीं क दूसर से integrate जिसे हमें real time data लेने में easy हो गया इसमें navigation system में दुनिया का सबसे advanced navigation system डाला गया है आपे इसके camera में बिल्कुल HD quality को लेकिन HD quality यह देखने के काम में आता है यूद में कितना अच्छा देखते हैं यह मतलब नहीं जब दूसमन को देख लेंगे तो आप भी दूसम तो अब वो HD HD काम नहीं आने वाला लडाई में अब technology काम आईगी तो उसमें क्या काम आएगा देखिए night vision यहां नीचे surveillance के लिए लगाए गया है इसमें night vision भी दिये गया है और साथ में इसमें thermal camera भी दिये गया है देखिए night vision होता है कि हमें अंधेरे में देखने की सहूलि camera हमा गर्मी को भाफता है कहां का temperature जादे है उसको गरम करके दिखाता है जैसे यह हिरन है इनका temperature जादे था तो इनको इस color से दिखा दिया बाकी के पेड़ पोधो का temperature कम था तो उसको अलग color से दिखा है तो यह होता है thermal camera और यह होता है night vision आम अमूमन ऐसा लगता है कि जब night vision camera है तो thermal की जरूवत क्या है देखे night vision से अच्छा thermal होता है reason क्या है अगर इन हिरन को उपर एको तिरपाल उड़ा देते हैं या चादर से ढख देते हैं या हिरन के जगा अगर फोजी रहते हैं ढख लेते हैं अपने आपको तो night vision उसे नहीं देख पाएगा कि इसके अच्छा होता है यह क्या नहीं डिफेंस के मामले में night vision से लेकिन कव किसकी जरूवत पड़ रही है तो night vision में भी देख लेगा दिख रहा है थर्मल में भी देख रहा है एकदम एकुरेट पता चल जाएगा तो यह दोनों सिस्टम इसमें लगा के दिया गया है हमारे हमको जब आसमान में कोई चीज उड़ रही होती है तो हमें चाहिए थर्मल कैमरा क्या करता है कि छोटी सी छोटी चीजों को दिखाने लगता है कि हाँ नाक के पास का temperature जादे है हथेली का temperature कम है माथा का जादे तो कई color से दिखाने लगता है इससे confusion होने लगता है इसलिए उससे बेटर है infrared sensor, IR sensor, infrared, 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 infrared system, infrared system में क्या होता है कि इसमें computer में save कर दिया जाता है कि जादे temperature को दिखाना है बाकी को color कर देना है तो अगर इसमें set कर देंगे दिखाना है तो देखिए कोई भी जहाज चलेगा तो उसका degree Celsius होता है या इसमें set कर दिए इसके system में कि 200 degree Celsius से temperature जादे रहेगा तो ही screen पे दिखाना otherwise में मत दिखाना तो इसका पूरा screen काला दिखता है इस type का काला दिखेगा लेकिन जहाँ temperature जादे आया 200 degree Celsius तो जहाँ जहा देगा वहां वहां का design बना देगा तो देखिए जहाँ जहाँ temperature इसको जादे दिखा उसका design बना दिया पता चल गया इस तुरा जहाँ बागी पूरा black रहेगा तो इस पर इससे भी आटेक करने में easy हो जाएगा यहाँ पर देखिए इसका temperature जादे था तो पकड़ लिया त तो navigation की कितनी बेहतरीन बेवस्था रखी गई लेकिन यह सारा navigation फेल हो जाता है जानते हैं कब जब कोई जहाँ ग्राउंड पर हो और उस ग्राउंड के जहाँच का engine off हो तो पकड़ना काफी मुस्किल होता है तो अभी के समय में सबसे advanced technology है वो है synthetic aperture radar synthetic aperture radar कैसे काम करता है उस system को भी इसमें दिया गया है synthetic aperture radar को अब समझ में